पहली नजर में तुमने उसे पसंद कर लिया और उसने तुमें और इस लवट फॉर साइड को तुम महबत कह रहे हो तो हो सकता है तुम गलत हो क्योंकि यार पहली नजर में तो हमें आंटीक चीज़ भी पसंद आ जाती है पर हम उसे घर में रखते हैं दिखावे के लिए अअखेले पन के मारे तो दो अंज़ान मसाफिर भी एक दूसरे से बात करी लेते हैं अरे धर किसी लड़की को देखके वो तुमारा हाथ पकड़ लेती है और किसी लड़के को देखके तुम उसका और इस cute jealousy को तुम महबत कहरे हो तो हो सकता है तुम गलत हो क्यूंकि आप तुम दोनों एक दूसरे की बातों को समझ पा रहे हो और इसे तुम महबबत कहते हो तो हो सकता है तुम गलत हो क्यूंकि याद रखो दो भूके बिकारे भी एक दूसरे की भूक समझ सकते है पर मिटा नहीं सकते अरे अगर तुम anniversary का celebration हर महीने कर रहे हो और इसे तुम महबबत कहते हो तो हो सकता है तुम गलत हो क्यूंकि दास्ता ने इश्च को बया करने के लिए साल का कोई number नहीं चाहिए होता अरे बस क्यूंकि तुम उसके इंस्टा स्टोरीज का और वो तुमारे snap स्टोरीज का हिस्सा बन चुकी है और इसे तुम महबबत कह रहे हो तो हो सकता है तुम गलत हो क्यूंकि यह महबबत को filter के साथ save नहीं किया जाता हो उसे बस उसी लम्मे में जिया जाता है हाँ लेकिन लेकिन अगर जिस्मों में उलजने से पहले तुम उसकी जुलफों में उलजना चाते हो अगर उसके कपड़ों के बेपरदा होने से पहले तुम अपने सारे राज उसके साम में खोल दिये और उसने भी अपने सारे डर का जिकर तुम्हारे सामे कर दिया अगर उसका हर आसू तुम्हारे ही कमीज पे बैता हो और तुम्हारे मुसकान की वज़ा उसकी नादानिया ही हो तो शायद शायद नहीं यार यही प्यार है अगर ये प्यार तुम्हें मिल गया तो इसे पकड़ लो जगड़ लगा लो जहां मौका मिले बस इसे कहते रहो कि तुम इसे कितना प्यार करते हो क्योंकि ऐसी मोहबबत से मुलाकात होने में जिंदेगी का एक काफी लंबार सा बीच जाता है